अस्सलाम वालेकुम, welcome to home cooking point. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ क्रिस्पी और चटाकेदार बहुत ही चटपटी सी रेसिपी जिसका नाम है lasun fry. ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, जिसे बच्चे और बड़े सभी खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं lasun fry. यहाँ पर मैंने 6-7 लहसुन की पोटली ली थी और इसे इस तरह से खोल लिया है। अब हम इसे इस तरह से इसे फोड़ लेंगे हल्के हाथ से। अब हम सभी लहसुन को इस तरह से फोड़ लेंगे ताकि फ्राई करते वक्त ये फटकर उड़े नहीं। तो चलिए सबसे पहले हम लहसुन को फ्राई कर लेते हैं, उसके बाद इसमें मसाले लगाएंगे। यहाँ पर हमने लहसुन को फ्राई करने के लिए तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। हमारे गैस का फ्लेम लो है, हमें इसे लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है। हमारा तेल गर्म हो चुका है, हम इसके अंदर लहसुन डालेंगे। हमें लहसुन को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हमें इसे जलाना नहीं है। हम इसे हल्का सा गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। देखिए हमारा लहसुन हल्का सा ब्राउन हो गया है, हम इसे बाहर निकाल लेंगे। हमें इसे जलाना नहीं है, हमें इसी तरह से इसे ब्राउन करना है। देखिए हमने सारे लहसुन को फ्राई कर लिया है। अब हम इसके अंदर मसाले डालेंगे। हमने यहाँ पर ½ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर लिए, 1/4 टीस्पून नमक, ½ टीस्पून चाट मसाला, 1/4 टीस्पून काला नमक। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसे चटपटा भी बना सकते हैं। अब हम सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखिए हमारा lasun fry बनकर तैयार है। हमें इसे छीलकर खाने की ज़रूरत नहीं, हम इसे सिर्फ इस तरह से दबाएंगे तो ये बाहर आ जाता है।
ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो आप हमारी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको इसे बनाकर और खा के बड़ा मज़ा आएगा। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और नए टेस्ट के साथ में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।